हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? होप कि आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। आज हम लोग बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक को पढ़ने जा रहे हैं। दोस्तों ये टॉपिक आज तक आपने केवल सोचा होगा कि कैसे होता है, आज हम लोग आपको बताएंगे एक्चुअल में कि कैसे credit को क्रिएट किया जाता है, यानी बैंक जो होता है वो कैसे लोगों को उधार देता है और कैसे पूरा credit का सिस्टम काम करता है। ठीक है, यानी कि भैया कौन कैसे उधार लेता है, कौन कैसे उधार चुकाता है, बैंक कैसे उधार देता है, पूरे सिस्टम को हम लोग समझने जा रहे हैं। तो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक आज का होने वाला है। आज के टॉपिक का नाम है Credit creation, जिसका दूसरा नाम है money creation. ठीक है, आप इसको Credit creation बोलो चाहे money creation बोलो, अगर हिंदी में बात किया जाए तो पैसे से पैसे को बनाया कैसे जाता है इसको कहा जाता है। तो सबसे पहले भैया तो एक क्वेश्चन जो आपसे एग्जाम में पूछने वाला है, ठीक है, अब जैसे ही आप इस टॉपिक को पढ़ने जा रहे हो तो आपसे एक क्वेश्चन पूछ देगा, credit क्रिएट करता कौन है? ठीक है, आरबीआई करता है कि कॉमर्शियल बैंक करता है? तो इसका आंसर होगा कॉमर्शियल बैंक, यानी आपके देश के जो भी कॉमर्शियल बैंक होंगे वो credit को क्रिएट करते हैं, कॉमर्शियल बैंक। आरबीआई कभी भी credit को क्रिएट नहीं करता है। तो एक क्वेश्चन आपसे ये पूछ देगा, ठीक है, हिंदी में इसका मतलब होता है पैसे से पैसे को बनाना। ठीक है, अब दोस्तों it is one of the most important activity of commercial bank. देखो लिखा हुआ है ना, ये काम करता कौन है? कॉमर्शियल बैंक करता है। एग्जाम में पूछा भी गया है, इसे मैंने आपको बताया। ठीक है, the process of money creation. अब देखो Credit creation बोलो चाहे money creation बोलो, बात तो एक ही है भैया। Credit creation, money creation, commercial bank are able to create credit. ये क्या करता है? कॉमर्शियल बैंक Credit creation की मदद से या फिर money creation की मदद से credit को क्रिएट करता है, उधार बनाता है। उधार कैसे देना है? देखो बैंक उधार देगा कैसे? जब उधार को क्रिएट करेगा तब तो देगा। तो Credit creation एक ऐसा तरीका है जहां बैंक उधार को बनाता है पहले, ठीक है, क्रिएट करता है, which is far excess of initial deposit. अभी आपकी ये दिमाग से ऊपर से जा रहा होगा, सर ये इनिशियल डिपॉजिट क्या होता है, सर ये क्या होता है, सर वो क्या होता है। बेटा थोड़ा टाइम दो मुझे, दो मिनट मुझे आगे आने दो, ठीक है, जब मैं आपको आगे लेके आऊंगा तब आपको सारी चीजें क्रिस्टल क्लियर हो जाएंगी। दो तीन मिनट का मुझे केवल टाइम दो, ठीक है, ओके। यानी कि बैंक के पास में जितना भी पैसा डिपॉजिट किया जाता है उसके हिसाब से बैंक बहुत ज्यादा लोन बांट देता है। मान लो बैंक, देखो आप सुनोगे कहोगे आपको यकीन ही नहीं होगा ये बात को। मान लो बैंक के पास में एक करोड़ है, कितना है? एक करोड़। तो बैंक एक करोड़ रुपए से केवल बैंक के पास में लोगों ने कितना जमा किया है? एक करोड़ जमा किया है, लेकिन बैंक एक करोड़ से पांच करोड़ तक का लोन बांट सकता है। बैंक के पास में है बस एक करोड़, लेकिन वो लोन बांट देगा पांच करोड़ का। कहोगे सर ये कैसे हो गया, पैसा है एक करोड़, लोन बांट दिए पांच crore, how it is possible? तो मैं पॉसिबल करके आपको दिखाता हूं यहाँ पे, ठीक है। इसी को कहा गया है credit को क्रिएट करना, पैसे से पैसे को बनाना, ठीक है।
अब दोस्तों पहला क्वेश्चन तो ये पूछेगा भैया Credit creation होता क्या है, करता कौन है, कमर्शियल बैंक करता है, ठीक है। अब दोस्तों इस कहानी को समझने से पहले आपको दो चीजें एज्यूम करनी पड़ेंगी। पहला दो एजम्पशंस, आपके एग्जाम में ये दोनों एजम्पशन पूछ सकता है, यानी दो बातों को पहले एज्यूम कर लो। पहला एजम्पशन ये है कि the entire commercial banking system is a one unit that is termed as a bank. यानी कि ये समझो, इसका मतलब ये है कि जितना भी आपके, मान लो एक ऐसा देश जहां पे केवल एक ही बैंक है, इसका मतलब क्या हो गया, entire banking system is a one unit. मान लो कि केवल आपके देश में एसबीआई बैंक है, एज्यूम करना पड़ेगा आपको, ठीक है। यानी कि ये Credit creation तभी काम करेगा जब आपको दो चीजें एज्यूम करनी पड़ेंगी। पहला, the entire commercial banking system is a one unit that is termed as bank, यानी आपके देश में केवल एक ही बैंक चल रहा है, ठीक है। चलो भाई मान लेते हैं कि केवल देश में एसबीआई है। दूसरा क्या है कि जो भी पैसा रिसिप्ट होगा या फिर जो भी पेमेंट किया जाएगा वो बैंक की मदद से होगा, कोई भी कैश ट्रांजैक्शन नहीं होगा। बैंक की मदद से, चेक की मदद से, ऑनलाइन होगा, लेकिन कोई भी कैश ट्रांजैक्शन नहीं होगा, ठीक है। और the receipt and payment in economy are routed through bank, और payment are made through cheques and receipt are deposit in bank, कोई भी कैश ट्रांजैक्शन नहीं होगा, ठीक है। यानी कि Credit creation को पढ़ने से पहले दो चीजों को एज्यूम करना पड़ा, पहला entire banking system is a one unit and दूसरा all the receipt and payment are done in economy are routed through banks only, bank के थ्रू पेमेंट होगा, कैश ट्रांजैक्शन नहीं होगा। अब सुनो, जो बताने जाए उसको ध्यान से कान खोल के सुनना, कहानी थोड़ी सी। द डिपॉजिट, अब देखो बैंकों के पास में क्या आता है, डिपॉजिट आता है। क्या आता है, जो बताएंगे उसको बहुत ध्यान से सुनना, बाद में आपको कोई बताया बताएगा नहीं, ठीक है। देखो जो बैंक होते हैं यहाँ पे, ये देखो, ये आप, ये वैसे तो मैं आपको बैंकिंग में बताऊंगा, बट यहाँ सुनियो, जो भी आपके बैंक होते हैं, जैसे कि एग्जाम्पल कमर्शियल बैंक, यहाँ पे किसकी बात हो रही है, यहाँ बात हो रही है एसबीआई की बात हो रही है, ठीक है। तो एसबीआई की यहाँ बात हो रही है, तो बैंकों के पास में आता है डिपॉजिट। क्या आता है, आम जनता बैंक में पैसा अपना जमा करती है। तो जब पैसा जमा करती है तो दो प्रकार से पैसा जमा करती है, सुनियो ध्यान से। पहला होता है कि बैंक करती है इसके अंदर सेविंग डिपॉजिट, वो क्या करते हैं, अपने पैसे को सेविंग डिपॉजिट में जमा करते हैं। आपने सुना होगा सेविंग अकाउंट, जिसको आप क्या बोलते हो, सेविंग अकाउंट बोलते हो, ठीक है। यानी कि जब लोग डिमांड करेंगे, जब क्या, इसको आप कहते हो डिमांड डिपॉजिट, क्या कहते हो, डिमांड डिपॉजिट। सेविंग डिपॉजिट को क्या बोलते हैं, डिमांड डिपॉजिट बोलते हैं। क्यों बोलते हैं, क्योंकि जैसे ही लोग इसको डिमांड करेंगे बैंक इनका पैसा वापस दे देगी। यानी बैंक के अंदर दो प्रकार से पैसा जमा किए जाते हैं। पहला तरीका होता है सेविंग अकाउंट, आपने अपना सेविंग अकाउंट खोला और अपने पैसा जमा कर दिया, जिसको कहते हैं डिमांड डिपॉजिट। यानी जब भी कोई बैंक से पैसा मांगेगा तो बैंक उसका पैसा उसको तुरंत दे देगा। दूसरा होता है टाइम डिपॉजिट, क्या होता है, टाइम डिपॉजिट, ठीक है, जिसको आप लोग बोलते हो भैया क्या बोलते हैं, फिक्स डिपॉजिट। क्या बोलते हो, फिक्स डिपॉजिट, जिसको, ठीक है, इसको आप लोग टाइम बोलोगे या फिर बोलोगे फिक्स डिपॉजिट। आपने भैया पांच साल के पैसे को फिक्स कर दिया, पांच साल के लिए, दो साल के लिए, तो आप भैया आप इस पैसे को तुरंत नहीं मांगोगे, पांच साल के बाद ही मांगोगे, ठीक है। तो बैंकों के पास में दो प्रकार से पैसा जमा होते हैं, एक होता है डिमांड डिपॉजिट, एक होता है टाइम डिपॉजिट, ठीक है, ठीक है। अब देखो, देखो यहाँ पे ध्यान दो, एक क्या होता है डिमांड डिपॉजिट होता है, एक होता है टाइम डिपॉजिट। तो बैंक के पास में जो टोटल पैसा होता है बैंक उसको बोलता है टोटल डिपॉजिट क्या हो गया, अगर मैं इसको बोलूं टोटल डिपॉजिट्स, यानी बैंक के पास में जो टोटल पैसा होता है वो क्या होता है, demand deposit and total deposit. Total मतलब टाइम डिपॉजिट, टाइम को और क्या बोलते हैं, फिक्स डिपॉजिट बोलते हैं। तो यहां पे मैं इसको ऐसे ही लिखूंगा, ठीक है, यानी बैंक अपने टोटल डिपॉजिट को कहता है एन टी डी एल, यानी कि इसका मतलब ये होता है, ठीक है, इसका ये फुल फॉर्म आपको लिखना होगा, ठीक है, इसका मतलब दोस्तों ये होता है net time and demand liabilities. देखो बैंक के पास में जो पैसा है वो बैंक की क्या है, ये बैंक का खुद का पैसा तो है नहीं, बैंक की क्या लायबिलिटी है। नेट का मतलब होगा टोटल, नेट का मतलब क्या हो गया, total time and demand liabilities, यानी कि बैंक के पास, अब देखो टोटल डिपॉजिट हो गया बच्चों के लिए, यानी जब आप क्लास ट्वेल्थ में बच्चे होगे ना, आपको क्या कहा गया होगा, बैंकों के पास में जो टोटल डिपॉजिट्स होता है, यानी आम जनता ने जो बैंकों में पैसा रखा है उसको क्या बोलते हैं, टोटल डिपॉजिट बोलते हैं। जब आप बच्चे होगे तो आपको यही बताया गया होगा बेटा, लेकिन एक्चुअल में टोटल डिपॉजिट का मतलब होता है कि बैंक के पास में जो दो प्रकार के पैसे रखे हुए हैं, कौन से प्रकार के पैसे, पहला बैंक के पास में जो टाइम डिपॉजिट रखा हुआ है, दूसरा डिमांड डिपॉजिट। डिमांड डिपॉजिट को आप सेविंग अकाउंट में जमा करते हो और टाइम डिपॉजिट को आप फिक्स अकाउंट में जमा करते हो। फिक्स डिपॉजिट यानी पांच साल के जमा कर दिया, ये पैसा आप जब मांगोगे तुरंत मिल जाता है, ये आप कुछ टाइम बाद मांगते हो। तो देखा जाए टोटल डिपॉजिट बोले आम बच्चों की भाषा में या फिर अच्छे बच्चों की भाषा में, स्मार्ट बच्चों की भाषा में क्या बोले, एनटीडीएल बोले। एनटी का मतलब होता है नेट, यानी total time and demand liability. क्यों कहा गया है, क्योंकि ये पैसा बैंक के ये लोगों ने जमा किया है, तो बैंक ये क्या है, लायबिलिटी है। क्या है, लायबिलिटी है। तो आप इसको टोटल डिपॉजिट बोलो चाहे एनटीडीएल बोलो, ठीक है, बात एक ही है, लेकिन आपको ध्यान रखना है एनटीडीएल का फुल फॉर्म आपको पता होना चाहिए, ठीक है, ये आपको समझ में आ गया। चलो अब दोस्तों नीचे आते हैं हम लोग, ठीक है। अब दोस्तों यहां पर ध्यान दो कि बैंकों के पास में जो भी डिपॉजिट्स आता है, क्या आता है, deposits held by bank are used for giving loan, यानी बैंकों के पास में जो भी आम जनता अपना पैसा जमा, जमा करती है, जमा कैसे करती है, दो अकाउंट में करती होगी, एक सेविंग अकाउंट में, एक भैया फिक्स अकाउंट में। सेविंग को क्या बोलोगे, डिमांड डिपॉजिट, फिक्स को क्या बोलोगे, टाइम डिपॉजिट। यानी बैंकों के पास में जो भी डिपॉजिट्स आते हैं बैंक उस पैसे का इस्तेमाल करती है लोन को बांटने के लिए, ठीक है। हाउएवर सुन लो, however bank can not use the whole deposit for lending, यानी बैंक पूरे पैसे का इस्तेमाल नहीं कर सकते लोन बांटने के लिए। बैंक क्या करेगी, पूरे पैसे का यूज नहीं करेगी लोन बांटने के लिए, बैंक कुछ पैसे का लोन बांटेगी। अब सुनो बात को, मान लो कि भैया बैंक के पास में आ गया एक लाख रुपए, कितना आ गया, एक लाख रुपए आ गया, ठीक है, टोटल डिपॉजिट आ गया, ठीक है। अब चाहे टाइम डिपॉजिट से आया हो चाहे आपका भैया डिमांड डिपॉजिट से आया हो, अब बैंक उस एक लाख रुपए को पूरा लोन में नहीं बांट सकती है, क्योंकि जो पैसा डिमांड डिपॉजिट में आया होगा, मान लेते हैं कि भैया चालीस हजार रुपए डिमांड डिपॉजिट से आया है। तो कोई बंदा आके अपना पैसा मांग, भैया हमको हजार रुपए काम है, एटीएम से निकालिएगा, तो बैंक पैसा कहाँ से देगा? इसी बैंक अपने टोटल डिपॉजिट को कभी भी लोन में नहीं बांट सकता। बैंक को अपने टोटल डिपॉजिट या फिर एनटीडीआई का, दोनों में से बात है कि कुछ परसेंटेज अपने पास में बचा के रखना पड़ता है। यानी बैंक पूरे पैसे को लोन में नहीं बांट सकता, उसको पूरे पैसे का कुछ परसेंटेज अपने पास में बचा के रखना पड़ता है, ठीक है, ओके, जो कि आरबीआई के द्वारा कंपलसरी है, ठीक है, वहीं पढ़ते हैं। यानी कि हाउ है bank can not use the whole of the deposit for lending, it is ये गई कानूनी तौर पे ये कंपलसरी है बैंक को कि वो कुछ minimum fraction of their deposits, deposit मतलब एनटीडीआई का, वो एज अ रिजर्व उसको रखना पड़ता है, क्योंकि अगर कोई पैसा मांगने आ गया तो उसी में से वो पैसा निकालेगा उसको दे देगा, सिंपल सी बात है, ये हो गया। अब दोस्तों द फ्रैक्शन जो आपको रखना पड़ता है उसको बोलते हैं एल आई आई, क्या बोलते हैं? लीगल रिजर्व रेशियो, एग्जाम में पूछ देगा। इसके भी भैया दो टाइप होते हैं, सुन लो, एल आई आई के भी दो टाइप होते हैं, एक होता है सी आई आई, क्या होता है सी आई आई, एक होता है एस एल आई, ठीक है, ओके। इसके भी दो टाइप होते हैं जो कि आपको बैंकिंग में और डिटेल में पढ़ना है, यानी इसके अंदर आता है, ठीक है। यानी बैंक अपने टोटल डिपॉजिट का पूरा पैसा लोन में नहीं बांट सकता, उसको कानूनी तौर पे कुछ पैसा बचा के रखना पड़ता है, जिसको बोलते हैं एल आई आई, ठीक है, ओके। अब दोस्तों सी आई आई और एस आई आई में अंतर क्या होता है? कैश रिजर्व रेशियो, इसका मतलब ये होता है कि बैंक अपने टोटल डिपॉजिट का कुछ परसेंटेज आरबीआई के पास में रखेगा। इसका मतलब कि बैंक अपने डिपॉजिट का कुछ परसेंटेज कहाँ रखेगा? आरबीआई के पास में रखेगा। और एसआईआई का मतलब होता है बैंक अपने डिपॉजिट का कुछ परसेंटेज अपने पास में रखेगा, कहाँ रखेगा? अपने पास में रखेगा, ठीक है। यानी कि देखो अगर बात की जाए एल आई आई, ये रिजर्व रेशियो, ये दो पार्ट में बना हुआ है, एक है आपका सी आई आई, एक है एस एल आई। यानी बैंकों को अपने डिपॉजिट का कुछ परसेंटेज अपने आरबीआई के पास में रखना पड़ता है, कहाँ रखना पड़ता है? आरबीआई के पास में। एंड बैंकों को अपने डिपॉजिट का कुछ परसेंटेज अपने पास में ही रखना पड़ता है। यानी कि एक तरह से एल आई आई मतलब क्या हो गया, ये हो गया, यानी ये पैसा बैंक खर्च नहीं कर सकता, बैंक खर्च नहीं कर सकता है, क्योंकि अगर कोई पैसा मांगने आ गया तो इसी में से बैंक देगा, ओके, ये हो गया। एंड ये जो परसेंटेज है ये कौन डिसाइड करता है? ये डिसाइड करता है आपका सेंट्रल बैंक। इंडिया में कौन है सेंट्रल बैंक? आपका आरबीआई है, ठीक है। यानी बैंक अपने टोटल डिपॉजिट यानी एनटीडीआई का पूरा पैसा खर्च नहीं कर सकता, उसको कुछ पैसा बचा के रखना पड़ता है in the form of reserve, जिसको बोलते हैं एल आई आई, ये रिजर्व रेशियो। और इसके दो टाइप होते हैं, सी आई आई और S I I. C I I और एस आई आई के बारे में हम लोग डिटेल में समझेंगे कहाँ पे, बैंकिंग में, ठीक है। अब दोस्तों bank do not keep hundred percent reserve against profit, इसका क्या मतलब है? इसका क्या मतलब है समझते हैं यहाँ पे। Bank do not keep hundred percent reserve against profit deposits, they keep reserve only to extent indicated by central bank. यानी अगर बैंक के पास में टोटल आ गया एक करोड़ तो वो पूरा अपने पास में नहीं रखेगा, वो केवल उतना ही रखेगा जितना आरबीआई ने कंपलसरी किया हुआ है, और बाकी पैसे को वो क्या करेगा, लोन में बांट देगा लोगों को, कहेगा आ जाओ हमसे लोन ले जाओ, सबको लोन बांट देगा।
ठीक है। मान लेते हैं कि आरबीआई ने बोला कि दस परसेंट, कितना दस परसेंट भैया एल आर आई, कितना है एल आर आई, ठीक है। अब इसमें मान लेते हैं कि चार परसेंट ये होगा, छह परसेंट ये होगा, वो कुछ भी हो, टोटल मान लेते हैं दस परसेंट है भैया। तो भैया अब मान लो कि आ, किसी बैंक के पास में एक करोड़ आ गया, एसबीआई के पास में एक करोड़ है, तो वो एक करोड़ का दस परसेंट नहीं बांट सकता, उसको रखना पड़ेगा, बाकी का जो नब्बे लाख बचा वो सबको बांट देगा लोन में, ठीक है। अब कहोगे सर क्यों दस परसेंट नहीं बांटा, क्योंकि जिन्होंने जमा किया है अगर वो पैसा मांगने आएंगे तो उनको पैसा कहां से दिया जाएगा। आप कहोगे सर बस दस परसेंट, बेटा ये एक करोड़ की बात नहीं है, बैंकों के पास में क्या बोलते हैं कितना पता है, एसबीआई के पास में पचपन लाख करोड़ रुपए है, पचपन लाख करोड़, समझ में आ गया, अंदाजा लगा लो। इस समय एसबीआई का टोटल कैपिटल कितना है सुन लो, पचपन लाख करोड़ है। और पचपन लाख करोड़ का अगर आरबीआई कहता है कि दो परसेंट आपको एल आर आई मेंटेन करना है, तो सोच लो दो परसेंट भी कितना ज्यादा होगा। और पैसा अगर कोई निकालेगा और देगा तो बैंक से ही निकालेगा देगा, तो पैसा बैंक में ही तो आएगा ना, दिक्कत की बात नहीं है, ठीक है। ये हो गया। अब दोस्तों यहाँ पे समझो, ये मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ, ठीक है, मैं आपको यहाँ पे एक एग्जांपल देने जा रहा हूँ। सपोज एक बंदा है, ठीक है, चलो आ जाओ यहाँ पे, यहाँ पे समझाते हैं, मैं आपको समझाता हूँ अच्छे से। Let us understand with the process of money. आप समझते हैं कि पैसे से पैसा कैसे बनता है। दो बातें आपने अज्यूम की होंगी। पहला क्या होगा कि भैया जो भी क्या बोलते हैं बैंक होगा, बस एक बैंक होगा। दूसरा जो भी पेमेंट होगा वो कैश के थ्रू नहीं होगा, केवल ऑनलाइन या फिर चेक के थ्रू होगा, रिसिप्ट एंड पेमेंट, ठीक है। और बैंक को अपने टोटल डिपॉजिट का कुछ परसेंटेज खर्च नहीं कर सकता, जिसको एल आर आई बोलते हैं, ये का रिजर्व रेशियो, ठीक है। सपोज इनिशियल डिपॉजिट बैंक के पास में आ गया हजार रुपए, मानियो बैंक में किसी ने हजार रुपए जमा कर दिया, कितना कर दिया किसी ने इनिशियल सबसे पहले हजार रुपया बैंक में जमा कर दिया, कितना कर दिया भाई, हजार रुपया आ गया भाई, हजार रुपया आ गया। अब बैंक जो है कितना परसेंट है, ट्वेंटी परसेंट है एल आर आई, यानी ये दो सौ रुपया खर्च नहीं कर सकता, लेकिन ये आठ सौ रुपया लोन दे सकता है। क्या कर सकता है, किसी को भी लोन बांट सकता है, ठीक है। चलो तो यानी कि बैंक के पास में एल आई ट्वेंटी परसेंट है, it means bank are required to keep only two hundred as a cash reserve and बाकी का वो आठ सौ लोन में बांट सकता है। सपोज कि कोई लोन मांगने आ गया, क्या हो गया, कोई कहा भैया हमको लोन चाहिए, ठीक है, लोन मांगने आया, ठीक है, लोन जब मांगने आया तो बैंक उसको लोन कभी भी कैश में नहीं देगा। बैंक कहेगा भैया हमारे यहाँ अकाउंट खुलवाओ, उसके बाद हम आपको उसी अकाउंट में लोन देंगे, ठीक है। तो सपोज बैंक ने आठ सौ का लोन दे दिया, तो bank do not lend this money giving amount in cash, वो कभी भी कैश में लोन नहीं देता है, ठीक है। तो रादर दे ओपन अकाउंट, उसका अकाउंट खुलवाएगा उसके नाम का, and who are free to withdraw, and आप उस पैसे जो आपको लोन दिया गया है आप कभी भी विड्रॉ कर सकते हो, कभी भी निकाल सकते हो, ठीक है। अब आपको पता होगा एक बंदा आया, कहा भैया हमको आठ सौ का लोन चाहिए, मिल गया, आठ सौ से ज्यादा का मिल गया, जितना मांगा मिल गया। फिर भैया क्या हो गया, अब यहाँ पे हम लोग आठ सौ एग्जाम्पल लेते हैं, ठीक है, आठ सौ का लोन उसको मिल गया। अब वो दोस्तों क्या करेगा कि लोन जब उसको मिलेगा तो उसको हाथ में तो मिलेगा नहीं, अकाउंट में मिलेगा, ठीक है। मान लेते हैं कि जो पहला बंदा था वो हजार रुपये जमा किया, उसका बीस परसेंट कट गया और आठ सौ का बैंक ने क्या किया, किसी और को लोन दे दिया। जब किसी और को लोन दिया होगा, कैश में तो दिया नहीं होगा, अकाउंट में दिया होगा। जब अकाउंट में दिया होगा तो वो वापस से अब जिसको अकाउंट जिसको लोन दिया होगा वो या तो पैसा बैंक में रखेगा या तो किसी को पेमेंट कर देगा। क्या करेगा, या तो वो अपने पास में रखेगा या तो उसमें वो क्या करेगा, किसी को पेमेंट किसी को दे देगा। कहीं भी कुछ सामान खरीदा होगा वो पेमेंट कर देगा। जब वो किसी को पेमेंट करेगा या पेमेंट नहीं भी करेगा, मानो पेमेंट नहीं करता, बैंक में छोड़ दिया आपने, दो घंटे से नहीं आएगी, या तो पेमेंट वो कर देगा किसी को या तो भैया बैंक में रखा रहेगा। एज्यूम करते हैं कि बैंक में रखा हुआ है, या फिर ये भी एज्यूम करो किसी को पेमेंट कर दिया। जब वो पेमेंट करेगा तो कैसे करेगा, बैंक की मदद से करेगा। और बैंक कौन है, केवल एक ही बैंक है, एसबीआई है। यानी वो पैसा फिर से घूम के कहाँ आ गया, बैंक के पास में आ गया। यानी फिर से बैंक में 800 का क्या आ गया, डिपॉजिट आ गया। अब देखो जिसने लोन लिया था 800 रुपए का, वो क्या किया, लोन तो यही है, और उसने किसी को पेमेंट कर दी। जिसको पेमेंट किया वो बंदा, उसके अकाउंट में पैसा आया, तो बैंक के पास में फिर से डिपॉजिट कितना आ गया, 800 का डिपॉजिट आ गया। ठीक, फिर फिर बैंक क्या करेगा, उसका 20% काट के रखेगा, बाकी का पैसा क्या कर देगा, लोन बांट देगा। फिर ऐसे ही चलता रहेगा, चलता रहेगा, चलता रहेगा। तो बैंक ने 1000 रुपए से कितने का लोन बांट दिया, 4000 रुपए का लोन बांट दिया। बात समझ आ गया? ओके, तो ये बात आपको बस यहाँ पर समझाई गई है, ठीक है। तो पढ़ते हैं यहाँ पे, ये हो गया। सपोज बॉरोवर ने विड्रॉ कर दिया पूरा अमाउंट एंड 800 एंड क्या कर दिया, किसी को पेमेंट कर दिया। क्या कर दिया, किसी को पेमेंट कर दिया। एज हमको पता है कि सारे ट्रांजेक्शन बैंक की मदद से होंगे, तो पैसा वापस कहाँ पे आ जाएगा, बैंक में आ जाएगा। फिर से बैंक का डिपॉजिट 800 से बढ़ जाएगा। फिर बैंक भैया 800 का 20% रखेगा, बाकी पैसे को लोन बांट देगा। ये प्रोसेस चलती रहेगी, चलती रहेगी। सेम टाइम कैश रिजर्व भी क्या होता जाएगा, कैश रिजर्व भी बढ़ता जाएगा, ये भी क्या होता जाएगा, बढ़ता जाएगा बैंक का, ठीक है। ये हो गया, तो ये आपका हो गया। Deposit creation comes to end, total cash reserve become equal to initial deposit, ठीक है। यहाँ पे देख लो, जब ये टोटल खत्म होगा तो यहाँ पे टोटल कितना आ गया, इतना आ गया, ठीक है। यानी भैया बैंक ने एक हजार के डिपॉजिट से चार हजार रुपए का लोन बांट दिया। इसको 1 लाख कर लो तो भैया चालीस चार लाख तक का लोन बांट दिया, ठीक है। ओके, ये हो गया आपका। अब दोस्तों यहाँ पे as in in the table bank ने क्या किया, क्रिएट कर दिया पांच हजार का डिपॉजिट, यानी हजार रुपए का डिपॉजिट आया, इससे उसने पांच हजार का डिपॉजिट क्रिएट कर दिया, ठीक है। एंड जस्ट रुपीज एक हजार से, इट मीन्स जो एक हजार था वो अपने कितने गुना बन गया, फाइव टाइम्स बन गया। कितना बन गया, फाइव टाइम्स, ठीक है। इट मीन्स टोटल डिपॉजिट क्या हो गया अपना, फाइव टाइम्स बन गया ऑफ इनिशियल डिपॉजिट। इसी को कहते हैं, ये फाइव टाइम्स क्या है, मनी मल्टीप्लायर। क्या है, यानी अगर बैंक के पास में पैसा आया है ना, तो बैंक आपको तुरंत बता देगा कि वो उस पैसे का कितना गुना बना सकता है, यानी मनी को वो मल्टीप्लाई करके कितना बना देगा, समझा गया, और उसका वो फायदा उठाएगा, ठीक है। अब दोस्तों मनी मल्टीप्लाई क्या होता है देख लो, money multiplier refer to process of creation of credit, यानी कि उधार को कैसे क्रिएट किया जाए बाय कमर्शियल बैंक, ठीक है, with the help of initial deposit, यानी कि इनिशियल डिपॉजिट की मदद से कैसे credit को क्रिएट किया जाए। इसका फॉर्मूला होता है वन अपॉन एल आई आई, ठीक है। एग्जाम्पल यहाँ पे अगर एल आई आई ट्वेंटी परसेंट है, दैट मीन्स कितना हो गया, ट्वेंटी परसेंट है, पर नीचे क्या हो जाएगा, हंड्रेड हो जाएगा। काटो काटो, टू टू, टू फाइव ten, one by क्या हो गया, फाइव हो गया। इसको भी काटोगे तो कितना आ जाएगा, जीरो पॉइंट टू आ जाएगा, ठीक है। It means for every unit of money kept as a reserve bank are able to create five unit of money. यानी अगर बैंक ने लाख रुपए रखा तो भैया पांच लाख तक का वो credit क्रिएट कर सकता है, उधार मतलब डिपॉजिट बना सकता है। The value of money price determined by L I I, बहुत इंपॉर्टेंट है। यानी मनी की जो वैल्यू है वो कैसे पता करते हैं, एल आई आई से पता करते हैं। अब देखो जितना एल आई आई ज्यादा होगा, higher the value of L I I, जो बीस परसेंट था, पच्चीस, तीस, पैंतीस, ठीक है, lower the value of money, money की वैल्यू क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी, ठीक है। And less money is created, come money, यानी जितना आपका एल आई आई ज्यादा होगा, यानी अगर बैंकों को ज्यादा पैसा रखना पड़ेगा अपने पास में तो भैया वो लोन कम दे पाएगा ना, ठीक है। वही क्या है, अगर एल आई आई ज्यादा होगा तो मनी, यस money क्रिएट कर पाएंगे बाय द banking system, ठीक है। तो पूछेगा अगर भैया आपका एल आई आई ज्यादा है तो यानी credit क्या होगा, कम क्रिएट होगा। अगर आपका एल आई आई क्या हो रहा है, कम होगा, तो credit क्या होगा, ज्यादा क्रिएट होगा। तो यही था आपका Credit Creation, जो कि आपने बहुत ही अच्छे से समझ लिया, ठीक है। तो भैया आपको इसमें से कुछ भी पूछा जा सकता है एग्जाम के अंदर। होप कि आपको समझ में आ गया होगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। नेक्स्ट पार्ट में हम लोग पढ़ेंगे भैया Banking अपना स्टार्ट करेंगे, ठीक है। Banking क्या होता है, एकदम मनी, मनी का टॉपिक आपका यहाँ पे होता है खत्म। होप कि आपको समझ में आ गया होगा। मिलते हैं अपने नेक्स्ट पार्ट में। Thank you so much.